इधर से हमने critical angle अभी फाइंड करना है कि हमारे critical angle जो जो एंगल है वो कौन सा होगा, क्रिटिकल का जो एंगल होगा वो कौन सा होगा। तो ये हमारा ए पॉइंट था, ये बी पॉइंट था जहाँ से लाइट जो है इंसिडेंट हुई कोर के अंदर, ए पॉइंट के ऊपर, ए पॉइंट से रिफ्लेक्ट हुई बी के ऊपर, बी से आगे उसने प्रोपोगेट करना है। अगर वो आ, उस कंडीशन में है, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शंस की कंडीशन में है, तो वो रिफ्लेक्ट करेगी। तो इधर हम नॉर्मल ड्रॉ करें तो एक एंगल बनता है पॉइंट सी के ऊपर, ये हमारा पॉइंट सी है 90 डिग्री का। पॉइंट ए जहाँ से रोशनी रिफ्लेक्ट हुई, थीटा आर हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल, और जहाँ पे अपने कोर क्लैडिंग बाउंड्री से टकराई जो एंगल बनाएगी उसको हम फाई कहते हैं, और ये जो हमारा तीसरा एंगल बनेगा नॉर्मल के साथ वो 90 डिग्री का बनेगा। कोर का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स वन है, एन वन, और क्लैडिंग का एन टू है। तो साइन फाई जो हमारा साइन फाई है ये इज इक्वल है एन टू के, एन टू के मीन्स के जिसकी तरफ हमारा एंगल जा रहा है, लाइट हमारी जा रही है, ठीक है, किसकी तरफ जा रही है, एन टू की तरफ जा रही है। तो साइन आर हमारा जो रिफ्लेक्टेड एंगल होगा, ये हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल है थीटा आर के जिस मीडियम से रिफ्लेक्ट हो रही है, टू और फ्रॉम वाला कॉन्सेप्ट मैंने आपको दिया था थोड़ा सा आ, उसमें पीछे एक्सेप्टेंस एंगल में और स्नेल्स लॉ में, तो ये एन टू से जा रही है, तो साइन फाई इज इक्वल हो जाएगा N two upon N one के। तो साइन इस क्रॉस मल्टीप्लाई करें तो साइन फाई इज इक्वल हो जाएगा N two upon N one sine square. हम क्या कर रहे हैं, critical angle फाइंड करना है हमने कि जब लाइट, वो कौन सा एंगल होगा कि लाइट इसके सरफेस के ऊपर ट्रेवल करने लगे, तो उस कंडीशन में जो हमारा एंगल फाई होगा वो थीटा सी के बराबर होगा। बात समझ आई? जब ये critical angle की कंडीशन में जाएगा तो उस कंडीशन में जो हमारा ये फाई का एंगल है ये थीटा सी कहलाएगा, थीटा सी के बराबर होगा। तो जब थीटा सी होगा तो जो हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल है, एंगल आर, ये 90 के बराबर होगा, क्योंकि जब ये इधर रिफ्लेक्ट करेगा इंटरफेस के ऊपर तो ये 90 डिग्री का एंगल बनाएगा। तो एंगल आर क्या होगा, जो रिफ्लेक्टेड एंगल है ये हम हमारा जो एंगल रिफ्लेक्टेड है ये 90 डिग्री का होगा। क्लियर? तो अभी हम sine theta C is equal N one sorry N two upon N one sine R की जगह इसका जो एंगल रिफ्लेक्टेड एंगल था इसकी कंसिडर किया था हमने 90 डिग्री, इसकी वैल्यू को पुट कर देंगे।
90 डिग्री। तो साइन 90 का जो रिजल्ट हमारे पास आता है साइन 90 इज इक्वल वन के होता है। तो जो इक्वेशन हमारी बनेगी sine theta C, theta C हमने वो देखा था critical angle में कि जब आ, हमारा एंगल इंसिडेंट एंगल जो होता है इंसिडेंट करवाएं जब किसी लाइट को, तो जो हमारा रिफ्लेक्टेड एंगल होता है वो कोर क्लैडिंग बाउंड्री के ऊपर ट्रैवल करने लगो तो critical angle होगा, तो उसको हम थीटा सी से कंसिडर करते हैं। तो ये थीटा सी हमने निकालना है। तो sine theta C is equal हो जाएगा N two upon N one के। क्लियर? तो इसको अगर मज़ीद सॉल्व करें तो साइन जो है हमारा साइन इज इक्वल के उस तरफ जाके साइन इनवर्स हो जाएगा, sine inverse N square N square upon N one के। तो इस इक्वेशंस की हेल्प से हम critical angle को फाइंड कर सकते हैं। अगर हम uh, इसमें एन टू में जो कोर का रिफ्लेक्टिव इंडेक्स है इसकी वैल्यू पुट करें, एन वन में कोर की रिफ्लेक्ट जो वैल्यू है वो पुट करें रिफ्लेक्टिव इंडेक्स की, तो इसकी रेशियो निकालें, उसका साइन इनवर्स ले लें, तो थीटा सी हमारा critical angle जो है उसकी वैल्यू निकल आएगी। तो हमें पता चल जाएगा कि कौन सा वैल्यू है कि जिससे हम लाइट को इंसिडेंट करवाएं तो हमारा जो होगा critical angle बनेगा।